जय माता दी दोस्तों, नवरात्रि शुरू हो गए हैं तो मैंने सोचा क्यों ना साबूदाना की खिली खिली खिचड़ी की रेसिपी आपके साथ में शेयर की जाए। मैं जिस तरीके से बनाकर आपको दिखा रही हूँ, अगर आप उस तरीके से बनाएंगे तो एक बार में ही आपके sabudana की खिचड़ी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगी, बिना चिपचिपी हुई। तो इसके लिए हमने क्या किया, एक कढ़ाई में दो चम्मच तीन चम्मच घी डाल दिया है। जितना आप बना रहे हो उस हिसाब से घी डालिएगा। जीरा डाल दिया है, ये दो तीन हरी मिर्च डाली है। बहुत झटपट मैं दो मिनट में बनाकर दिखाऊंगी। साबूदाना को जो फूलने में टाइम लगेगा पंद्रह बीस मिनट का, बस वही आपको एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा। इसमें मैंने दो तीन आलू डाले हैं, ध्यान दीजिएगा इसका मैंने छिलका नहीं उतारा है, क्योंकि छिलका उतार देने के बाद में आलू बहुत ज़्यादा टूटने लगते हैं और इस तरीके से रहेंगे तो फ्रेश रहेंगे। ये मूंगफली भुनी हुई थी इसलिए मैंने आलू को थोड़ा भुनने के बाद इसे डाला है। तो इसे देखिए हमने थोड़ा सा पका लिया है पचास साठ परसेंट तक। तो हम अब इसमें टमाटर और धनिया की पत्ती डालेंगे ताकि ये टमाटर के साथ में भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। अभी हम साबूदाना डालेंगे। साबूदाना डालने के पहले हमें आलू को पूरा नहीं पकाना है, सेवेंटी एट्टी परसेंट तक पकाएंगे, उससे उसके बाद में साबूदाना के साथ ही पकेंगे। तो इस तरीके से देखिए हम साबूदाना को हमने आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिया था और ये देखिए कितने खिले खिले एकदम से हो गए हैं। अब हम इसे डाल देंगे अपने आलू और टमाटर के साथ में। इसके ऊपर से हम नमक डालेंगे। ये Vrat का नमक है, सेंधा नमक, आप चाहे तो सादा नमक के साथ भी बना सकते हैं जो डेली यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से हल्के हाथों से हम इसे मिला देंगे। अगर आप नॉन स्टिक की कढ़ाई में बनाएंगे तो आपका साबूदाना और फ्रेश रहेगा। साबूदाना को पकाना बहुत ज़रूरी होता है। ये जब पकने लगते हैं, अभी ये बहुत वाइट वाइट दिख रहे हैं, जब ये अच्छी तरीके से पक जाते हैं तो बिल्कुल पानी कलर के हो जाते हैं, ट्रांसपेरेंट हो जाते हैं, बहुत अच्छा इस एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट आपको दिखेंगे। तो आप समझ जाइएगा कि आपके साबूदाना बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो चुके हैं। तो इस तरीके से जब आप साबूदाना बनाएंगे, देखिए हम साबूदाने का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, मतलब ये परफेक्ट तरीके से पक चुके हैं। तो इस तरीके से जब आप साबूदाना बनाकर खाएंगे तो एकदम खिले-खिले बनकर तैयार होते हैं। तो अगर हमारी sabudana की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। आगे किसी अच्छी सी वीडियो के साथ मिलते हैं। जय माता दी।